लेकिन जब से यहां जेमेम और कॉंग्रेस की परिवारबादी, ब्रस्टाचारी और तुष्टी करणवाली सरकार बनी हैं, तब से सीतियां बहुत बिगडी हैं। जेमेम का मतलब हो गया है, जम करके खाओ। जारखंड में रंगदारी बढ़ती ही जा रही है, तुष्टी करण के चलते गुष्पैट बढ़ती जा रही है। और यहां जेमेम कॉंग्रेस के नेताओं का एक ही काम रह गया है। अपनी तिजोरियां भरने का इन लोगों ने जारखंड की जनता को लूट कर, आपको लूट कर, आपके पसीने की कमाई को लूट कर, अपने लिए बे नामी संपत्यों के पहाड बना लिये हैं। आपने देखी हैं, ना यहां किस तरह नोटों की गड्डियां निकल रही हैं। मैंनो तो अपनी आखों से कभी नोटों के ऐसे डेर देखे ही नहीं है। पहली बार टीवी पे देखा क्या जारखंड कमाल कर रहा है। कोहले के धेर तो देखे थे, नोटों के धेर देख रहे हैं। और अभी बाबुलान लिश्यों तो बढ़िया वड़नान किया है इसका। भाईयो बहनों, यह आपका पैसा है। यह जारखंड के गरीब आदिवास्यों का पैसा है। यह आपका पैसा है। आपके बच्चों के भविश्य के लिए पैसा था। इसे लूट लिया गया है। क्या आप ऐसे लोगों को माप करोगे। ऐसे लोगों को माप करोगे। क्या ऐसी बेहिमानी जारखंड में चलने दोगे। क्या आपका रुप्या कोई लूट ले आपको मंजूर है मेरे साथ बोलिए भारत माता की दोनों हाथ उपर करके ऐसी ताकट लगाईए भारत माता की जेलों में भी कुंज सुनाई देनी चाहिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद